जब बारिश की कोई संभावना नहीं होती है तो आस्मान सफेद बादलों से भरा होता है लेकिन जैसे ही बारिश होने वाली होती है पता नहीं कैसे बादल काले नजर आने लगते है मालो की जैसे किसी ने उनके रंग को ही पूरी तरब बदल दिया है बादल काले हो जाने के बाद मौसम भी अंदकार में हो जाता है लेकिन क्या आप जानते है कि ऐसा क्यूं होता है क्यूं बारिश से पहले ही बादल काले हो जाते है अगर नहीं तो आप बिलकुल सही जगह आये है हम आपको बताते हैं इसकी असली वजह तो देखिए ये पूरा वीडियो और लीजे आज के फैक्ट का टॉनिक फैक्ट टॉनिक के साथ तो चल ये शुरू किया जाए आपको ये तो पता ही होगा कि बादल पानी के वाश्प के छोटी छोटी बूंदों से बना होता है जब धर्ती पर गर्म जलवाश्प निकलते है तो वो उपर आकाश की तरफ उड़ने लगते है और उपर जाते जाते संगनित होकर धूल के साथ मिलकर जमा होने लगते है और तब ही बादल का निर्मान होता है जिसे हम पृत्वी पर से देखते है बादल का सफेद दिखाई देने का प्रमुख कारण है कि सफेद बादल सूर के किसी भी रंग को अफशोशित नहीं करते है बादल सफेद दिखाई देने का खास कारण यही है कि सफेद बादल सूर्य के प्रकाश को एब्जॉप करने के बजाए उन्हें रिफलेक्ट कर देता है जिसके कारण हमें आस्मान के बादल सफेद दूद की तरह उचले दिखाई देते है आस्मान में बादल काले दिखाई देने का कारण भी कुछ ऐसा ही है बस फर्क सिर्फ इतना है कि बारिश से बहले बादलों में पानी की बूंदों की संख्या बहुत ज्यादा हो जाती है जिससे बादल घने हो जाते है और वे सूर्य के प्रकाश को रिफलेक्ट करने के बजाए एब्जॉप करने लगते है घने बादल सूर्य के सभी प्रकाश को अवशोशित कर लेते है जिसके कारण हमें कोई भी रंग वहां से रिफलेक्ट होते हुए नहीं दिखता और अगर कोई भी रंग ना हो तो वो काला लगता है इसलिए प्रित्वी से वही सफेद बादल काले दिखाई देने लगते है यही हम बादल को उपर से देखे तो वही बादल जो हम धर्ती से काला देख पा रहे है वो बिलकुल सफेद दिखाई देगा एरोप्लेन में बेठे यात्रियों को वही बादल सफे दिखाई देता है जो नीचे पृत्वी पर लोगों को काला दिखाई देता है उमीद है कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा कि आखिर बारिश से पहले बादल काले क्यों दिखाई देते है तो अगर ये वीडियो और ये फैक्ट आपको पसंद आए हो तो जरूर हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे क्योंकि हम हर दिन आपके लिए ले आएंगे रोचक तत्व से भरे अमेजिंग वीडियोज